टोबा टेक सिंग, सादध हसन मंटू बटवारे दे दोटोटोटोटोटों पाकिस्तान अते हिंदोस्तान दिया हकूमता नो ख्याल आया के एक लाकी कैदियां वांग पागलांदावी तबादला होना चाहिदा यानि जड़े मुसल्मान पागल हिंदोस्तान दे पागल खान्या विच ने उनानू पाकिस्तान पेज़ दिता जावे अते जड़े हिंदू अते सिख पाकिस्तान दे पागल खान्या विच ने उनानू हिंदोस्तान दे हवाले कर दिता जावे पता नहीं ये गाल वाजब सी या गैर वाजब चलो फेर भी बुद्धी मानना दे फैसले अनुसार इदर उदर उच्ची पदर दियां कान्फरेंसा हो यां अति अखी पागलां दे तबादले लई एक दिन निश्चत हो गया चंगी तरह चान भी इन कीती गई ओ मुसल्मान पागल जेना दे सबंदी हिंदुस्तान विची सन उत्थी रहन दित्ते गई बाकी जड़े बचे उनन उसर हाद्थे पे एई दित्ता गया इद्रों पाकिस्तान तों क्योंके लगपग सारे हिंदु सिख जा चुके सन इस वास्ते किसे नों रखन रखों दे सवाल ही पैदा नहीं हो या जिनने हिंदु सिख पागल सन सारे दे सारे पुलिस दी रखवाली विच बार्डर उते पुचा दित्ते गई ओदर दा पता नहीं परेद दर लहौर दे पागल खानने वेच जदो इस तबादले दी खबर पुची तब बड़ी दिल्चस्प चर्चा होन लगी एक मुसल्मान पागल जो बारां वर्यां तों हर रोज बकाइदा जमीदार पढ़दा सी उस तों जदो उसने एक दोस्त ने पुच्छया मौलवी साब पाकिस्तान की उन्दा है तो उसने बड़ी सोच विचार पिछों जवाब देता हिंदोस्तान चे कजई था हैं जित्थे उस तरह बंड़े ने एक जवाब सुनके उस दोस्त संतुष्ट हो गया इसे तरह एक सिख पागल ने को और सिख पागल तो पुच्छया सेदार जी सानू हिंदोस्तान क्यों पेजया जा रहे हैं उसनू तो तो दी बोली नी ओंदी दूजा मुस्कुराया मैंनू तो हिंदोस्तान दी बोली एक दिन नौद्या नौद्या एक मुसल्मान पागल ने पाकिस्तान जिन्दाबाद दा नारा एने जोर नल बोल लिया कि फर्श उते तिलक के डिग पया आते बेहोश हो गया कई पागल जही वी सन जड़े पागल नहीं सन उना विच बहु गिंतिया जहे कातला दी सी जना दे रिष्टेदारा ने अफसरा नो कुछ दे दवा के पागल खाने पे जवा देता सी कि वो फांसी ते फंदे तो बाच चाण ए पागल कुछ कुछ समझ दे सन कि हंदुस्तान क्यों बंडिया गया है अते ये पाकिस्तान की है परन्तु सही हादसया तो ओ भी बेखबर सन अखबारा तो उना नो कुछ पता नी से लगदा अते पैरेदार सिपाई अनपड अते मूर सन जना दी गलबात तो भी हो किसे नतीजेते नी सन पहुंच सकते उना नो केवल इनना पता सी कि एक आदमी ममद अली जना है जिसनो काइद आजम केंदे ने उसने मुसलमाना वास ते एक वकरा मुलक बनाया है जिस दना पाकिस्तान है एक कित्थे है इस दी पगोलक स्थिती की है इस दे बारे यो कुछ नी से जान दी एही कारण है कि पागल खाने वेच उस सब पागल जेना दा दिमाग पूरी तरह नहीं से हिल लिया इस पंबल पूसे चपए वे सन कि यो पाकिस्तान ची ने जा हिंदोस्तान ची जे हिंदोस्तान ची ने ता पाकिस्तान के थे जे पाकिस्तान ची ने ता एक के में वो सकता है कि वो कुछ देर पहल ना एच थे रहन दिया भी हिंदोस्तान ची सन एक पागल ता हिंदोस्तान ते पाकिस्तान ते पाकिस्तान ते चकर्ज कुझ अजया फसया कि होर ज्यादा पागल हो गया चाड़ू लौंदया ओ एक दिन रुख होते चड़ गया अधे टानी होते बैठ के दो कंटे लगा तार तकरीर करदा रहा जो पाकिस्तान ते हिंदुस्तान दे नाजख मामले उते से सपाईया ने जाद उनुँ हीठा उतरन लेकिया ता होर उत्ते चड़ गया जाद उनुँ डराया तम काया गया ता होने किया मैं ना हिंदुस्तान चरे ना चौंदा हाना पाकिस्तान विच मैं इस रुख होते ही रहूंगा बड़ी देर पिछ्छों जद उनुदा दोरा ठंडा होया ता हो थल्ले उतरया अते अपने हिंदु सिख दोस्तानल गले मिल मिलके रोण लगया इस ख्याल नल उन पार आया सी के उसनु छाड़ी के हिंदुस्तान चले जानके एक MS सी पास रेडियो एंजीनियर जड़ा मुसल्मान सी अते दुझे पागलां तो बिलकुल अलग थलग भाग दी एक खास पगडंडी उत्ते सारा दिन चुप चाप टेल दा रेंदा सी विच ए तब दिल्ली परगट होई के उने अपने सारे कपडे उतार के दफेदार देवाले कारदते अते नंग तड़ंगो के सारे बागज तुरना फिरना शुरू कारदता चन्योट दे एक मुटे मुसल्मान पागल जड़ा मुसल्म लीग दा एक सरगरम मेंबर रह चुक्या सी अते देन चे पंदरा सूलाँ वार नाया कारदा सी दे एक दा में यादत चाड़ देती उदा नाम अमद अली सी सो उने एक दिन अपने जंगले चलान कर देता के ओ काईद आजम अमद अली जिना है उस दे देखा देखी एक सिख पागल मास्टर तारा सिंग बढ़ गया इस तो पहला कि खून खरबा हो जाए दोनानों खतरनाक पागल करार देके अलग अलग बंद कर देता गया लोर दा एक नौजवान हिंदू वकील मबच चा सफल होके पागल हो गया सी जदो उने सुनया के अमरिस सारे हिंदोस्तान चे चले आ गया है तो उन्हों बड़ा दुख होया इस शेयर दीक हिंदू कुडी नलों नुम अब्बत हो गयी से पामे जिसने उनू ठुकरा देता से पर दिवान की दिया आल्त विच विच वियो उस कुडी नू नै सिपुल्या ओना सारे हिंदू वते मुसुल्मान लीडरानू गालां देन लगपया जिनाने मिल मिला के हिंदूस्तान दे दो टुकडे कर देते ओधी में भूबा हिंदूस्तान नी बन गई ते ओ पाकिस्तान नी जद ता बाद में दी गाल शुरू होई ता उस वकील नू कई पागला ने समझाया क्यों दिल थोड़ा ना करे उनू हिंदूस्तान पे दिता जावेगा उसे हिंदूस्तान चे जित्थे वदी में भूबा रहन दी है पर उलोर छड़ना नहीं चौन्दा सी उस दा ख्याल सी कि अमर्स सर विच उस दी प्रैक्टिस नहीं चल लेगी उन्हानू जदा पता लगया कि इंदूस्तान अजाद करके अंग्रेज चले गयें तो उन्हानू बड़ा सदमा लगया और लुग-लुग के कंटिया बदी आपस जिस एम्प मसले उत्ते लकल बात कर दे रहन दे के पागल खानने विच उना दा स्थान किमेदा होवेगा यूरिपन वाड रहेगा जा उड़ जावेगा ब्रेक्फास्ट मिल्या करेगा जै नहीं कि उन्हानू डबल रोट्टी दी था बलडी इंदियन चपाथी ता नहीं अंदर लंग आनी पे इक सिक जिसनू पागल खानने जिसनू एक सिक सी जिसनू पागल खानने चे दाखल होयां पंदरां वर्यो चुके सनू हार वेल्यो दे मूँ ए अजीव जै लफस सुनाई दिन्दे सनू ओपड़ी गड़गड दी अनेक्स दी बेते अना दी मूँ दी दाल अप दी लाल टैनू ना दिने सोंदा सी न रात नू पहरे दारां दाए कैना सी के पंदरा वर्यां दे लंबे अर्स से चो एक पाल भी नहीं सुता सी ओ लेटदा भी नहीं सी बल्के कदे कदे कांदनल टेक लगा लेंदा सी चत तो पैर खड़ा रहन करके उस दे पैर सुझ गए सन अते पिंजनियां भी फुल गईयां सन पर इस सरीरक तकलीफ दे बावजूद ओ लंबा पैके अराम नी सी करदा हिंदुस्तान पाकिस्तान अते पागलां दे तबादले बारे जाद कदे पागल खानने चे गलबात हुंदी सी ता ओ ते आनल सुन्दा सी कोई उन्हों पुछदा के उस दा की ख्याल है ता ओ बड़ी गंबीर तानल जवाब दन्दा ओ पड़ी गरगर दी अनेक्स दी बेते है ना दी मूंग दी दाल अफ दी पाकिस्तान गवर्मेंट पर उन्तु बाद विच अफ दी पाकिस्तान गवर्मेंट दी था अफ दी टोबा टेक सिंग गवर्मेंट ने ले ले अतियों ने दूजे पागला नो पुछना शुरू कर दिता कि टोबा टेक सिंग किते है ते किते दा ओरेन वाला है पर किसे नो भी पता नहीं सी कि टोबा टेक सिंग पाकिस्तान विच है अतियों ने दूजे पागला तो पुछना शुरू कर दिता कि टोबा टेक सिंग किते है ते जिते दा ओरेन वाला है पर किसे नो भी पता नहीं सी कि टोबा टेक सिंग पाकिस्तान चाह जा हिंदोस्तान चाह जो दस संदी कोशिश कर दे सन वह आपे सुल जन जपास जन दे सन क स्याल कोट पहला हिंदोस्तान चुंदा सी पर हुन सुने कि पाकिस्तान चाह कि पता है कि लोड जो अज पाकिस्तान चाह कल हिंदोस्तान चलिया जाए जसारा हिंदोस्तान ही पाकिस्तान बन जाए यह भी कौन छाती हुते हाथ रख के कह सकता है कि हिंदोस्तान आते पाकिस्त अन्दुनों किसे दिन सिरे तो ही गाइब हो जान। एस एक पागल दे केस छिदरे होके बहुत काट रह गये सां। क्योंकि ओन नौंदा कदे कदाईं सी इसलिए दाड़ी अतेवाल आपस जम गये सां। जिस दे कारन ओदी शकल बड़ी प्यानक हो गई सी पर आदमी निडर से पंदरा वरे आचोंने कदे भी किसे नल चगड़ा फसाद ने कीता से। पागल खाने दे जो पुराने नौक कर सन। ओदे बारे इनना को जान दे सन। टुबा टेक सिंग ओधी काफी जमीन सी चंगा खानदा पिंदा जमीदार सी के अचानक दमागे लगया। उदे रिष्टेदार उनू लोए दे मोटे मोटे संगला नलबा निके लियाए और पागल खाने दाखल कर आगे। मीने चिक वेरा मुला कात लईए और लोग आउन दे सन। अधे उस दी सुख सान दपदा करके चले जान दे सन। बड़ी देर ता के सिलसला जारी रहा पर जदो पाकिस्तान इंदुस्तान दी गड़बर शुरू ओई तो उना दा ओना जाना बांद हो गया। उदना बिशन सिंग सी पर सारे जणे उनु टोबा टेक सिंग केंदे सन। उनु ये बिल्कल पता नहीं सी के दिन केडा है मीना केडा है जक्किन्ने साल बीत चुके ने परंतु हार मीने जदो उस्ते सके सबंदी उनु मिलनु आस्ते ओनवाले उन्दे ता उनु अपने इसले ओ दफादार नु केंदा क्यो दी मुलाकात आ रही है उस देनो चंगी तर नोंदा सरीर उत्ते खूँ साबबन कसोंदा अते वालांच ते लाखे कंगा करता अपने ओक अपड़े जो कदी वर्तदा नैसी कड़वा आके पोंदा ते यहों साजता जिक्के मिलनु वाल एक उंगली वद्धी वद्धी पंदरा वर्यांचे मुट्यार हो गई सी बिशिन सिंह उनु पचान दाई ले सी ओ बच्ची सी उदोवी अपने बापनु देखके रोंदी सी मुट्यार होई तद्वियोधियां अखाचो हंजू बेंदे सी पाकिस्तान ते हिंदुस्तान द नहीं ओंदी सी पहला तो उनु अपने आपता लग जान्दा सी के मिलनु वाले आरे ने पर हुन जमें उदे दिल दी आवाज भी बंद हो गई सी जो उसनु नहीं दे खबर दे दिया कर दी सी उधी बड़ी इच्छा सी के ओ लोक उन जो उसनल हम दर्दी प्रगट कर दे सन अते ओदे वास्ते फाल मठे आईया आते कपड़े लिया उन अनु ओन ताओ अना तो पुछ दा के कि टोबा टेक सिंग कि थै ताओ उनु जरूरी दास द दे कि टोबा टेक सिंग पाकिस्तान जाय जा हिंदूस्तान जाय क्योंड ख्याल सी कि अतो बज उनू ऑन जOCमीन ने पागल खानने ची का पागल जया भी सी जो अपने आपनू खुद आ कैंदा सी बिशन सिंग ने उस तों जद़ों एक दिन पुछेया कि टुबाट district संग पाकिस्तान चे लाकिन धे हिंदुस्तान चे तो उने अपनी आदत एनुसार ठाका मारे आते किया हो ना पाकिस्तान चे लाकिन ना हिंदुस्तान चे क्योंकि ओने होल बते रहे हुकम देने से एक दन दुखी हो के बिशन सिंग खुदा नो टूटके पया ओपर दी गरगर दी अनेक्स दी बेते आना दी मुझ दाला वाइग रूजी दी खाल साइन वाइग रूजी दी फते जो बोले सोने हाल सथ स्रिया काल इस ता शायद ए मतलब सी के तू मुसल्माना दा खुदा है सिखा दा खुदा हुदा ता जिरूर मेरी सुनदा ता बादले ता कुछ दिन पहला टूबा टेक सिंग दा एक मुसल्मान जो मुझ तबाद ले तो कुछ दिन पहला टोबा टेक सिंग्दा एक मुसल्मान जो बिशन सिंग्दा दोस्त सी मुला कातली आया पहला ओकदे निसी आया जदो बिशन सिंग्दे उन्हों देखिया ते कपास से हट गया फिर वापस जान लगा पर सिपाईया ने उन्हों रोकिया ते इन्हों मिलना है तेरा दोस्त फजल्दीन है बिशन सिंग्दे ने फजल्दीन दूँ एक नज़त देखिया ते कुछ बड़़ण लगा फजल्दीन ने अगए वद को दे मोड़ देते आथ रखिया मैं कई दिना तो सोच रहा सी कि ते इन्हों मिला पर वेली ना मिली तेरे सब आदमी हैरियत नाल हिंदुस्तान चले गए सन मैं थो जिन्नी मददो सकी मैं कीती तेरी ती रूप कोर ओ बोल दें बोल दें रुक गया बिशन सिंग्द कुछ याद करने लगा ती रूप को और फजल दी ने रुक रुक के किया हाँ ओ ओ ओ ओ भी ठीक ठाक है उन्हा नाल ही चली गई सी बिशन सिंग्द चुप रहा फजल दी ने फिर केना शुरू कीता उन्हा ने मैं नुक्या सी के तेरी खेर खेर ये तो पुषदा रहा हुण मैं सुने हैं तूं हिंदुस्तान जा रहे हैं पाई बलबीर सिंग अते पाई बदावा सिंग ने मेरा सलाम केना अते पैन अमरित को और नो भी पाई बलबीर सिंग ने केना के फजल दीन राजी खुशी है दो पूरियां मैसा जो ओ छट गई सी पाई बलबीर सिंग ने केना के फजल दीन राजी खुशी है दो बूरियां मज्जा जो ओ छट गई सी ओना चो इक ने कटा दिता है दू जी दे कटी होई सी पर ओछी दीनी दी ओके अमसा तु सब काई क्या बात है या क्या बात है यूर करेंट्ली रिकॉर्डिंग आयो तेरे वे जो हूँ दो बूरियां मज्जा जडियां ओ छट गई सन उना चो इक ने कटा दिता है दूजी ने कटी दिती सी पर ओछे दिन दी ओके मर गई अथे मेरे लाहक जो सेवा ओवे दसनी हर वक्त ते आ रहा ते ए तेरे वास्ते थोड़े जए मरूंडे ले आया बिशन सिंग ने मरूंडियां दी पोटली लेके कोल खड़े सपाई देवा ले कर दती ते फजल उदीन नो पुछेया टोबा टेक सिंग किते है टोबा टेक से टोबा टेक सिंग पाकिस्तान ची जा हिंदोस्तान ची नहीं नहीं पाकिस्तान ची नहीं नहीं पाकिस्तान ची नहीं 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 प वाड़े पागलान या सूचीया पहुंच गईया सन अते तबादले दी तरीख मी पक्की हो चुकी सी डाड़ी ठंड दे देन सन लौर दे पागल खानने तो हिंदू से एक पागलान नाल परिया लारिया पुलिस दे दस्ते नाल रवाना हो गईया सबंदत अफसर्वियोना द नाल सन वाग्य दे बॉडर ते दोन्नों पास्यां दे सुपर्डेंट एक दुज्यनू मिले ते शुरू आती कारवाई खतमों तो बाद अधला बदली शुरू हो गईया जड़ी पूरी रात चल दी रही पागलान नू लारिया चो कड़ना अते उननानू दूसरे अफसरा अधिया वाले करना बड़ा अखा कामसी कुछ ते बार निकल दाई नैसन जड़े निकलन्नू त्यार हुंदे उनननू संबाल नौ अखा हुंदा युग एद्धार उद्धर पाज पेंदेसन जो नंगेसन उनननू कपड़े पुआ जान्दे ता वो फार के अपने सरीरो ल अखरा उत्तों ठांडे नी कड़ा के दी सी के दंदो डिका वाजरे आसे बहुत है पागले अदला बदली नहीं चाओंदे से इसलई के उनननू समझ नहीं पैर रही सी के उनननू अपड़ी जगा तो खाड़ के किते पे जया जा रहे है थोड़े जयो जो समझ सक्दे सन प दो तिन वार चगड़ा उन्दा उन्दा बचया क्योंके कुछ हिंदुआ आते सिखान वे नारे सुन सुन के वाट चड़ गया सी जदो बिशन सिंग दिवारी आई ते उसनों दुझे पासे पे जनबारे हाकम लिखत परत करन लगगे तो उसने पुछया तो बट एक सिंग कि थे हैं पाकिस्तान चे जा हिंदोस्तान चे सिबंदत अफसर हसे है ते बोलिया पाकिस्तान चे ए सुनके बिशन सिंग उच्छल के एक पासे हो गया ते पाचिके अपने बाकी साथियां को पहुंच गया पाकिस्तानी सपाईयां उन्दा ले दुझे पासे नुल जान उसनों बहुत समझाया गया देख टोबा टेक सिंग उनों हिंदुस्तान चला गया है जो नहीं गया ता छेती पर इदता जावेगा और उन नाम अन्या जदो उसनों जबरदस्ती दुज्जे पासे ले जाना दी कोशिश कीती गई तब वेच जहे एक थां अपनिया सुझिया यह लगता ना इस तरह खलो गया जिवे होन कोई ताकत उनों अथो नियता आ सकेगी क्योंकि बंदा किसे दा कोई नुकसान ना करन वाली किसंदा सी उसनों बहुत समझाया गया देख टोबा टेक सिंग होन हिंदुस्तान चला गया जो नहीं गया ता छेती पर इदता जाए पर उन ना मन्या जदो उसनों जबरदस्ती दूजे पास से ले जान दी कोशिश कीती गई तो विच जहे एक था अपनिया सुझियां या लत्ता ना इस तरह खलो गया जिवे होन कोई ताकत उनों अथो नहीं डा सकेगी क्योंकि बंदा किसे दा कोई नुकसान ना करन वाली किसंदा सी इसलिए उसनों जबरदस्ती ना कीती गई उनों वो थे खड़ा रहन देता गया ते बाकी काम हुंदा रहा शूरज निकल मों पहलना पथर ओए खड़े बिशन सिंग दे संगों एक असमान चीरवी चीक निकली एदर उद्धर दे कई अफसर पा जे आयते देख कि ओ आदमी जड़ा 15 साल दिन रात अपनिया लगता ते खड़ा रहा सी मूदे मूँ लंमा पहा सी इदर कंड्यालियां तारा पिछे हिंदोस्तान सी ओदर ओजयाई कंड्यालियां तारा पिछे पाकिस्तान धर मियान वेच जमीन दे ओस टुकड़े ते जस्दा कोई ना न नहीं सी तो बाट टेक सेंगे प्यासी